हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे। बच्चों, शुरू करते हैं आज का अध्याय, Apathit Gadhyansh, अनसीन पैसेज। बच्चों, Apathit Gadhyansh का अर्थ होता है पहले कभी ना पढ़ा गया गद्यांश। पाठ्य पुस्तक में संकलित पाठों के अतिरिक्त अन्य स्थानों के लिए गद्यांश ही Apathit Gadhyansh कहलाते हैं। इन गद्यांशों के द्वारा विद्यार्थियों के सामान्य ज्ञान और भाषा ज्ञान के विषय में जाना जाता है। इन गद्यांशों के नीचे प्रश्न दिए जाते हैं। इन प्रश्नों के उत्तर गद्यांश में से ही ढूंढकर लिखने होते हैं। बच्चों, याद रखने योग्य बातें। पहले गद्यांश को दो तीन बार पढ़िए ताकि समझ में आ जाए। दिए गए प्रश्नों के उत्तर अपने शब्दों में लिखें, गद्यांश की भाषा में नहीं। ध्यान रखें कि प्रश्नों के उत्तर गद्यांश से ही हों। संक्षिप्त उत्तर दें। संक्षिप्त मतलब छोटा। गद्यांश का शीर्षक दो या तीन शब्दों का ही होना चाहिए। उदाहरण स्वरूप नीचे दिए गए गद्यांश और उनके प्रश्नोत्तर देखिए। आइए बच्चों, पढ़ते हैं गद्यांश और उसके दिए गए प्रश्न उत्तर। एक गधा था। एक दिन उसे कहीं से शेर की खाल मिल गई। गधे ने खाल पहन ली। अब शेर के शेष में वह दूसरे जानवरों को डराने लगा। गधा बहुत खुश रहने लगा। एक दिन खुशी-खुशी में गधा जोर से रेंगने लगा। गधे की आवाज़ सुनकर एक लोमड़ी ने उसे पहचान लिया। उसने यह बात दूसरे जानवरों को बता दी। गधे की पोल खुल गई। सभी जानवर उस गधे पर टूट पड़े। सच है, ढोंग ज्यादा दिन तक नहीं चलता। पहला प्रश्न है, गधे को किस जानवर की खाल मिल गई? उत्तर है, गधे को शेर की खाल मिल गई। दूसरा प्रश्न, गधा दूसरे जानवरों को कैसे डराने लगा? उत्तर है, वह शेर के भेष में दूसरे जानवरों को डराने लगा। तीसरा प्रश्न, गधे ने खुशी-खुशी में क्या किया? उत्तर, गधे ने खुशी में जोर-जोर से रेंकना शुरू किया। प्रश्न चार, गधे की आवाज़ सुनकर किसने उसे पहचान लिया? उत्तर, गधे की आवाज़ सुनकर एक लोमड़ी ने उसे पहचान लिया। प्रश्न पाँच है, इस अनुच्छेद से क्या शिक्षा मिलती है? उत्तर, हमें ढोंग से बचना चाहिए, ढोंग ज्यादा दिन तक नहीं चलता। तो बच्चों, आपने देखा कैसे हम गद्यांश को सही पढ़ते हैं और उससे पूछे गए प्रश्नों के उत्तर देते हैं। आशा करती हूँ कि आपको यह अध्याय समझ आ गया होगा। इसका अभ्यास आप स्वयं कीजिएगा।